जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में बीपीएससी के माध्यम से शिक्षक बहाली की प्रक्रिया का दूसरा चरण चल रहा है, जहां पे आपको बता दें कि लगभग एक लाख बाईस हजार सीटों पर आपकी नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। सात दिसंबर से एग्जामिनेशन डेट घोषित कर दिया गया है, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह उठ रहा है कि सर हमारा ADMIT CARD कब तक दे दिया जाएगा। हमें चूंकि क्या है कि इस परीक्षा को देने के लिए अन्य राज्यों से भी आना है। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो कि अपनी पढ़ाई अन्य राज्य में रहकर कर रहे हैं, या बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो कि अन्य राज्य से परीक्षा देने भी आने वाले हैं। तो कब तक हमें जानकारी मिलेगी, क्योंकि सात दिसंबर को जो है एग्जामिनेशन का डेट घोषित कर दिया गया है। तो देखिए, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, एक दिसंबर जो है डेट फाइनल है। उस दिन आपको क्या मिलेगा, तो डिस्ट्रिक्ट बताया जाएगा आप लोगों का कि सेंटर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कौन सा है आपका। अगर उसके अनुसार ही आपका जो है चयन किया जाएगा कि डिस्ट्रिक्ट किस डिस्ट्रिक्ट में आपका सेंटर पड़ रहा है, और ठीक आपके एग्जाम के चार दिन या पाँच दिन पहले है ना, आपको जो है आपका डिस्ट्रिक्ट सेंटर के अलावा भी आपको सेंटर बताया जाएगा, है ना, कि आपका किस शहर में सेंटर है और कौन से स्कूल में सेंटर है। ये सारी जानकारी आपको एक तारीख से या तीस नवंबर से मिलना शुरू हो जाएगा। बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही आपको सारी जानकारी देखने को भी मिल जाएगी। अब सवाल यहाँ उठता है सवाल यहाँ उठता है कि BPSC TRE 2 के कुल फॉर्म कितने गिरे हैं सर, मतलब कितने आ, किस मतलब अगर हम बात करें सब्जेक्ट वाइज या फिर कहें तो विषयवार अगर है ना कि कितने जो है फॉर्म गिरे हैं, कितने कितने लोगों ने आवेदन किए हैं और हमारा कंपटीशन क्या होगा वहाँ पे। तो यही सारी चीज़ों को लेकर भी एक मैंने न्यूज़ अपडेट निकाला है यहाँ पर, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये न्यूज़ आप लोग देख सकते हैं, आज का ही खबर है ये। दूसरे चरण में एक लाख कम आवेदन आए हुए हैं। अब ये कम क्यों आए हैं इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन आपको आगे खबर बताते हैं कि शिक्षक की नियुक्ति के दूसरे चरण में करीब एक लाख अभ्यर्थियों ने कम आवेदन किया है। दूसरे चरण के लिए पंजीयन से आवेदन तक की तिथि समाप्त हो चुकी है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, और परीक्षा में शामिल होने के लिए सात लाख बत्तीस हजार सात सौ अठहत्तर आवेदन अभी कुल प्राप्त हुए थे। यहीं पे बता दें कि पहले चरण में आठ लाख छब्बीस हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और इस बार एक लाख लगभग लगभग यहाँ पे कम है संख्या। इस बार प्राथमिकी में चूंकि क्या होता है कि प्राथमिकी में जो है सबसे ज़्यादा छात्र यहाँ पे जो है पार्टिसिपेट करते हैं, तो इस बार प्राथमिकी में करीब दस हज़ार पदों के लिए एक लाख दस हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जबकि पहले चरण में यह करीब करीब साढ़े छः लाख प्राथमिकी के लिए आवेदन किए थे, है ना, आवेदन प्राथमिक विद्यालयों के लिए प्राप्त हुए थे। तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि सीट भी कम है और पुरानी वैकेंसीज को ऐड किया गया है। और प्राथमिकी में यहाँ पर आवेदन करने के लिए बाद में मौका आपको दिया गया था, जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो बचे हुए सीट थे। इस बार मध्य अगर बात करें मध्य विद्यालयों के लिए अधिक आवेदन आए हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि बत्तीस हज़ार की टोटल वैकेंसी है लगभग, है ना। तो यहाँ पर देखिएगा तो इसमें पदों की संख्या लगभग बत्तीस हज़ार है और इस बार डीएलएड और बीएड दोनों को मौका यहाँ दिया गया है कक्षा छः से आठ के लिए। और आपको बता दें कि यहाँ पर इस वजह से आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की सबसे अधिक भीड़ है। तो ये तो चीज़ें आप समझ में आ रही है कि प्राथमिकी के लिए कितने लोग आवेदन किए हैं, तो लगभग लगभग यहाँ पे जो है एक लाख लोगों ने कम आवेदन किया है और इस बार प्राथमिकी में करीब दस हज़ार पदों के लिए एक लाख दस हज़ार से अधिक, तो एक लाख दस हज़ार पद आवेदन किए छात्र और सीट कितना है तो दस हज़ार है।
लगभग। तो आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि हर सीट पे बहुत ही कम मिनिमम फाइट है। तो हो सकता है कि इसकी परीक्षा का जो पैटर्न है जो इस बार बदला गया है, डेढ़ सौ प्रश्नों का किया गया है, तो इस प्रश्नों के जो पैटर्न में पेपर को कठिन बनाने का संभवतः प्रयास किया जाएगा। क्योंकि इस बार अतुल प्रसाद सर ने यहाँ पे ये भी कहा था कि हम कट ऑफ जारी जरूर करेंगे इस बार, क्योंकि इस बार मिनिमम क्वालिफिकेशन पे तो हम लोग क्वालिफाई नहीं करेंगे। तो जो भी छात्र देखिए तैयारी कर रहे हैं, खासकर बीपीएससी प्राइमरी के लिए, माध्यमिक के लिए और उच्च माध्यमिक के लिए, तो वो छात्र जो है YT Education के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। इसका लिंक दिया है हमने डिस्क्रिप्शन में। और यहाँ पे आएंगे तो आप लोग को ये जो है माध्यमिक, उच्च माध्यमिक करके जो इनका प्रैक्टिस सेट दिखेगा। ये प्रैक्टिस सेट जो है आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में है। लगभग लगभग 400 से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट है। और यहाँ पे देखिएगा तो ये प्राथमिकी के लिए है, 290 प्रैक्टिस सेट है यहाँ पे दिए गए। और इसमें जो है ये सारे टॉपिक आपको देखने को भी मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर भी देखने को मिलेंगे। बिल्कुल दोनों ही भाषाओं में आपको तैयार करके दिया गया है। ये उच्च माध्यमिक के लिए है, जहाँ पे कुल चार सौ सतहत्तर सीटें हैं और आपके अलग अलग विषयों से संबंधित जो है यहाँ पर जो कि उसको तैयार करके दिया गया है। बिहार में पुलिस दरोगा की भी तैयारी जो भी छात्र कर रहे हैं वो भी यहाँ से प्रैक्टिस सेट आकर ले सकते हैं। और यहाँ पे देखिएगा तो ये तीनों ही चारों ही सेट प्रैक्टिस तैयार करके दिया गया आप लोगों को, इसको जरूर आप लोग ले लीजिएगा और अपना प्रैक्टिस शुरू कर दीजिएगा। हो सकता है कि चार से पाँच दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल जाए। बात करेंगे यहाँ पे कि इस बार जो है डीएलएड और बीएड को मौका दिया गया, तो कंपटीशन जनरली आपका बढ़ने वाला है यहाँ पर, इसके लिए भी है ना। बत्तीस हज़ार टोटल सीट है आपके सिक्स टू एट के लिए। और टोटल अगर देखिएगा इस बार जो है यहाँ पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का भीड़ भी इसमें बढ़ा है। साढ़े तीन लाख करीब लोगों ने इसको आवेदन किया है। अब बत्तीस हज़ार सीट पे साढ़े तीन लाख लोगों का कंपटीशन है, तो कंपटीशन यहाँ भी ज़्यादा कठिन नहीं है, है ना। बस अब यही दिखता है कि पैटर्न आपका कैसा एग्जाम का पूछने का, ये जानकारी जो है आपको अब एग्जाम हॉल में ही देखने को मिलेगी। वहीं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की बात करें तो करीब पौने तीन लाख के करीब आवेदन प्राप्त हुए हैं। इस बार सबसे अधिक सीट जो है उच्च माध्यमिक के हैं, जो कि करीब सत्तावन हज़ार पदों के लिए अलग अलग विषयों के लिए है, जहाँ पे अभ्यर्थियों को परीक्षा देंगे। वहीं माध्यमिक के लिए पच्चीस हज़ार पदों के लिए परीक्षा होगी और एक से अधिक यहाँ पर जो है ये परीक्षा जो है एक से दो दिसंबर के बीच में आपका ADMIT CARD जारी कर दिया जाएगा। तो फिलहाल तो यहाँ पे ये भी बता दिया गया है कि आपका ADMIT CARD कब जारी किया जाएगा, लेकिन देखिए एक तारीख तक जो है मोस्ट प्रोबेबली आपका ADMIT CARD मिल जाएगा आपको। यहाँ पर सचिव रवि भूषण ने बताया है कि परीक्षा के समय अभ्यर्थियों को दिए गए नियम के अनुसार ही क्रमांक आपको भरना है, क्योंकि आपको ADMIT CARD पे ही, चूँकि अतुल सर ने भी इसका अपडेट दिया है कि ADMIT CARD पे ही आपको जो है आपको रोल नंबर लिखने का और उसको फिलअप करने का एक प्रैक्टिस के तौर पर दिया जाएगा। फिर जो है आपको ओ एम आर शीट पे जो है अपना रोल नंबर सिर्फ रंगना है, कलर करना है। वहाँ पे BPSC TRE 2 को लेकर अब मामला BPSC TRE 1 को लेकर है और यहाँ पर कुछ अतिथि शिक्षकों की खबरों को लेकर है। तो देखिए अतिथि शिक्षकों का अब कार्यभार पूरा समाप्त कर दिया जाएगा, है ना, क्योंकि अब जो है यहाँ पर सरकारी शिक्षकों की नियुक्ति हो रही है और लगभग लगभग अट्ठासी हजार लोगों ने यहाँ पर योगदान भी दे दिया है। लेकिन सर यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार के आसपास की ज्वाइनिंग बताई जा रही थी, तो अट्ठासी हज़ार अगर यहाँ पे दिए हैं योगदान तो बाकी बत्तीस हज़ार शिक्षकों का योगदान क्यों नहीं अभी तक आया है। देखिए तो इसके पीछे क्या कारण है? कारण बहुत ही सिंपल सा है, क्योंकि देखिए यहाँ पर जल्दबाजी में तो सब कुछ किया जा रहा है, नियुक्ति पत्र वगैरह, ज्वाइनिंग वगैरह सब कुछ जल्दबाजी में, लेकिन जो भी लोग ऐसे हैं जो कि पहले से कहीं ना कहीं कार्यरत हैं, चाहे वो सरकारी संस्थानों में है या फिर कहीं प्राइवेट संस्थानों में है, उनकी नौकरियों के ऊपर सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि उनको जैसे भी कोई भी प्रोविजन पीरियड में होता है तो दो साल का ट्रेनिंग मिलता है, उनको देना होता है, लेकिन उसके साथ साथ एक बॉन्ड भी साइन होता है बहुत सारे कंपनीज में, बहुत सारे संस्थाओं में, कि आपको जब भी रिजाइन देना होगा आपको कम से कम तीन महीने के पहले आपको खबर देना होता है। तो पहले से नौकरी कर रहे हैं शिक्षकों के लिए योगदान का हो रहा है विलंबता, यहाँ पे तो एक कारण है, और योगदान ना देने वाले सबसे अधिक नियोजित शिक्षक हैं, क्योंकि ऐसे में क्या हो रहा है कि बहुत सारे जो कि टीचर रिक्रूटेड हैं, मतलब पहले से पढ़ा रहे नियोजित शिक्षक, वो लोग नहीं कर रहे हैं योगदान, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि अभी देखिए हेडमास्टर्स की भी बहाली आने वाली है, तो नियोजित शिक्षक हैं और वो वहाँ से डायरेक्टली एग्जाम देकर जो है इस प्रक्रिया में सीधे के सीधे तौर पे जो है पार्टिसिपेट करके आगे बढ़ सकते हैं, सरकारी नौकरी में आ सकते हैं। लेकिन वो जो है वहाँ पे उनको एक लालच और भी दिख रहा है, जो कि नियोजित शिक्षक हैं जो पहले से कार्यरत हैं, कि उनको भी प्रमोशन मिलेगा। और जो लोग अभी देखिए प्राइमरी में चले गए हैं उनको भी थोड़ा सा यहाँ पे है कि प्राइमरी में आए हैं हम, यहाँ पे नियुक्ति हुआ है और फिर प्राइमरी से प्राइमरी में तो सैलरी का ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं दिख रहा है। या प्राइमरी से चलिए मान लीजिए पढ़ा रहे थे नियोजित में, अब उनका माध्यमिक में हो गया है या उनका जो है उच्च माध्यमिक में हो गया है, तो सैलरी का तो डिफरेंस दिख रहा है, तो वो लोग तो ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन ऐसे बहुत सारे टीचर हैं जो कि योगदान नहीं दे रहे हैं। देखिए अट्ठासी हज़ार शिक्षकों के स्कूल में योगदान किए जाने की रिपोर्ट जिले में शिक्षा विभाग को भेज दिया गया है। इस इनमें जो है सभी शिक्षकों ने स्कूल में बच्चों को पढ़ाना भी शुरू कर दिया है। फिलहाल जिलों के प्रत्येक शिक्षा जो है ना, जिलों ने प्रत्येक शिक्षक के नाम, योगदान की तिथि के साथ ऑनलाइन रिपोर्ट विभाग को उपलब्ध भी करा दी है। आधिकारिक सूत्रों की मिली जानकारी के मुताबिक शिक्षा विभाग ने करीब करीब यह मान लिया है कि फिलहाल इससे अधिक नौ शिक्षक शायद ही कभी योगदान किए हैं। और योगदान जो है, क्योंकि योगदान के लिए जो शिक्षक रह गए हैं उनमें अधिकतर करीब करीब नियोजित शिक्षक हैं, ये बात यहाँ पे भी लिख दी गई है। दो से चार हज़ार ऐसे शिक्षक भी हैं जो कि दूसरी जगह त्याग पत्र देने गए हैं। दरअसल यह वह शिक्षक हैं जो पहले से दूसरी जगह नौकरी करते थे और इसमें पहले संस्थान में त्यागपत्र वहाँ से एनओसी लाने के बाद ही उनको यहाँ पे ज्वाइनिंग का मौका मिलेगा। इसके अभाव में योगदान नहीं मिल पाया है। फिलहाल ऐसे शिक्षकों को 30 नवंबर तक योगदान देने के लिए कहा गया है, तो उनके लिए डेट एक्सटेंड कर दिया गया भाई, 30 नवंबर तक आप अपना जो है एनओसी लेकर आए, अब मिल जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपको यहाँ पे आके ज्वाइन करना होगा। जानकारों के मुताबिक नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी के दर्जे का इंतजार कर रहे हैं और अगर उन्हें आसान शर्तों की पर अगर देखा जाए तो राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाता है तो संभव ही है कि वो विद्यालय अध्यापक के रूप में योगदान ना करें। देखिए यहाँ पर राज्यकर्मी का भी मामला चल रहा था कि जो नियोजित शिक्षक उनको राज्यकर्मी का दर्जा ऐसे ही दे दिया जाए बिना एग्जाम लिए, बल्कि मुख्यमंत्री जी ने यह भी घोषणा किया था कि उनका एक मामूली सा एग्जाम होगा और वो राज्यकर्मी का दर्जा पा सकेंगे। विभाग ने जिलों को निर्देश दिया था कि जो शिक्षक योगदान कर चुके हैं उनको रिपोर्ट करवाया जाए छब्बीस नवंबर तक, ये सारे के सारे भेजे जाए। तो ये एक विलंबता का कारण बन रहा है दोस्तों यहाँ पर, है ना। इस कारण से जो है अभी बत्तीस हज़ार लोग जो है अभी आवेदन नहीं कर पाए हैं। कुछ ऐसे भी शिक्षक हैं जो कि असमंजस में है। कैसे असमंजस में भाई कि आ, मतलब कि उनको दूर दराज के क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूल जाना नहीं चाह रहे हैं वो, इसलिए क्योंकि वो पहले से ही ऐसे क्षेत्रों में काम कर रहे हैं जो कि पटना के आसपास के हैं या पटना से ही हैं, है ना। तो शहर में ही वो चाहते हैं कि उनको कार्यभार मिले। तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जो कि यहाँ पे नहीं जाना चाह रहे हैं, नहीं ज्वाइन करना चाह रहे हैं। तो उनसे भी रिपोर्ट मांगा गया है कि आखिर क्या कारण है। और यहाँ पे के के पाठक सर ने तो बोल ही दिया है कि हर एक शिक्षक को जो है ग्रामीण से ग्रामीण क्षेत्रों में भी जाकर उनको योगदान देना है, पढ़ाना है, है ना। तो ऐसे में तो सात में से पाँच शिक्षक देखें तो दूसरे स्कूल में योगदान के लिए विमुक्त कर दिए गए हैं और सत्रह शिक्षक ऐसे हैं जो कि बीपीएससी से उत्तीर्ण हुए हैं, मात्र एक ही पदस्थापना का पत्र उनको दिया गया है। तो ऐसे में ये जानकारी यहाँ पे भी दी गई है, इसको ज़्यादा मैं सोचा कि आप लोगों तक पहुँचाना जरूरी नहीं है, लेकिन ये खबर है इसलिए मैंने आपको बता भी दिया है। और जो लोग बाहर के नवनियुक्त शिक्षक हैं, है ना, उनको बोला गया है कि तीस तक जो है योगदान करने का आपको मौका है और तीन हज़ार नौ नियुक्त शिक्षकों को ही यहाँ पर योगदान दिया गया है पटना जिला के लिए, ये अपडेट आया हुआ था। तो खैर ये तो है जो भी पटना जिला में है लोग और जो बाहर से छात्र आ रहे हैं, जो भी पास किए हैं, उनके लिए अपडेट है, वो भी एक न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। ये आपका जो है प्रभात खबर का न्यूज़ है। और अतिथि शिक्षकों के लिए एक खबर आ रही है कि शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिया है और सभी डीओ को ये कार्यालय में सूचना भी दे दिया है कि जितने भी अतिथि शिक्षक हैं अब उनको हटाने की तैयारी है। तो करीब ऐसे में पाँच हज़ार चार सौ चालीस अतिथि शिक्षक हैं जो कि यहाँ पे बाहर हो जाएंगे सीधे सीधे। तो ये सीधे सीधे बेरोजगार भी हो जाएंगे। तो इनमें से बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जिन्होंने इसका एग्जाम दिया है और ये पास भी हो गए हैं, जहाँ पर जो है प्राथमिकी को लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में अतिथि शिक्षकों की अब सेवा नहीं ली जाएगी। जहाँ पर नवनियुक्त शिक्षकों की योगदान करने की चर्चा हो रही है उन स्कूलों में अब अतिथि शिक्षक हटाए जाएंगे। और ये खबर थी दोस्तों जहाँ से हमने आपको पहुँचानी थी। ऐसे में पाँच हज़ार चार सौ चालीस अतिथि शिक्षकों को रखा गया था। जिन स्कूलों में विषयवार शिक्षकों की कमी थी वहाँ पर संबंधित विषयों के अतिथि शिक्षक रखे गए थे और अब ये हटाए जा रहे हैं। तो ये खबर है उनके लिए, लेकिन बहुत सारे ऐसे अतिथि शिक्षक हैं जो कि सीधे तौर पे बेरोजगार हो जाएंगे। तो सरकार को इनके बारे में भी जरूर सोचना चाहिए, है ना, क्योंकि ये लोग तो अतिथि शिक्षक के रूप में कार्यरत कर ही रहे थे, ये परमानेंट जॉब नहीं था, एक तरह से एक तरह से कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब ही था, बट उनके बारे में भी जरूर सरकार को सोचना चाहिए, क्योंकि ये शिक्षक जो है ऐसे तो नहीं है, ये शिक्षक भी जितने भी अतिथि शिक्षक नियुक्त हुए थे उनके पास S T E T, B Ed और ग्रेजुएशन जैसे सर्टिफिकेट्स हैं जिसके चलते वो यहाँ पे नियुक्त हुए थे। तो इनकी योग्यता कहीं बेकार ना हो जाए, इनको इन सभी चीज़ों को लेकर भी इनके ऊपर विचार करना चाहिए सरकार को और सोचना चाहिए। और फिलहाल यहाँ पे ये सारे अपडेट्स हैं दोस्तों जो कि हमने आप तक साझा किए हैं इस वीडियो के माध्यम से। और कोई भी आपके डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, है ना, मैं आपको उसके रिगार्डिंग वीडियो जरूर बना के लाऊंगा। जय हिंद।